कुछ लोग bald क्यों हो जाते हैं? कुछ में तो baldness आती ही नहीं है कुछ बहुत जल्दी bald हो जाते हैं और पुरुषों में ही baldness क्यों होती है? पुरुषों में यह हार्मोन होता है testosterone और महिलाओं में estrogen तो यह जो testosterone है इसका एक active form होता है जिसका नाम है dihydrotestosterone DHT और यह DHT ही main culprit है जो बालों को गिराने के लिए responsible होता है इसी तरीखे से बालों का जो गिरना है यह भी genes के माध्यम से regulate होता है तो यह जो genetic inheritance है यह बहुत important role play करता है तो जिन लोगों की genetic tendency positive है उसमें जो पुरुष हार्मोन है DHT वो ज़्यादा sensitive हो जाता है उसके receptors ज़्यादा नमबर में पाए जाते हैं और यह बालों को गिराते हैं तो जीन से और पुरुष हार्मोन से related होने की वज़े से इस baldness को बोलते हैं एंडोजनेटिक तो एंडोजनेटिक एलोपेशिया मतलब पुरुष हार्मोन और अनुवांची